Good morning friends, my name is Chandru Vardhan and I welcome you all to a study for civil services, one of the India's leading educational platforms. दोस्तों, आज हम लोग भरतिये राज व्यवस्था परने वाले हैं, जो कि special notes है, 67th BPSC PT यहाँ पर लिखा हुआ है, लिकि यह 68th PT के लिए होगा, ठीक है? और यह जो है, आपका 67th मेंस होने वाला है, उसमें भी यह काफी काम आएगा, क्योंकि आज हम लोग परने वाले हैं, समविधान की अनुसूचियों के बारे में, जो sedules हैं हमारे समविधान में, उनके बारे में आज हम लोग परने वाले हैं, टोटल 12 sedules हैं हमारे समविधान म ज़िए हमारे किसी paid group में आप join करना चाहते हैं जो कि 67th PT के लिए हो या फिर आपका 67th मेंस के लिए हो या फिर 68th PT के लिए तो ये सब numbers है जहाँ पर आप call कर सकते हैं वार्ट सेप कर सकते हैं तो चलिए देवना करते हुए सुरू करते हैं आज का अपना वीडियो और देखत ये सब तो अनुच्छेत दिये हुए है यहां से अनुसूचियां दिये हुए है तो आएए देखते हैं भारते समविधान की 12 अनुसूचियां जो है उनके बारे में जो पहली अनुसूची है आपका जो first schedule है उसमें राज्यों के नाम दिये हुए है उनके न्याइक छेतर नाम दिये हुए हैं और उनकी सीमाओं के बारे में बताया गया है मतलब जितने भी एस्टेट्स हैं हमारे देश में उनके नाम है और उनका जो न्याएक छेतर है उसके बारे में बताया गया है उसके अलावा यूनियन टेरिटरी जो है उनके बारे में और उनकी सीमाओं के ब तो इसमें जो है परिलब्दियों पर भत्ते हैं, विशेशाथिकार हैं और इसे सम्मंदित प्राबधान जिसमें भारत के राश्रुपती हैं, फिर आपका राजियों के राज्यपाल हैं, लोगसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष हैं, राज्यसभा के सभापती और उपस तो इन सब का जो वेतन और भट्ता रवेतन भी आगारा जितना भी मिलता है वो सब इसमें सामिले ठीक है और तीसरी जो अनुसुची है उसमें सबका सपत और प्रतिज्ञान सामिले ठीक है देखिए सब पहले वैसे प्दारन करने से पहले आपका सपत लिया जाता है उसके बाद फिर आपका वेतन वगरा होता है लेकिन यहाँ पर उल्टा है इसको ध्यार में रखते हुए आप याद कर सकते हैं तो यह उम्मिदवार कौन कौन है इनमें कुछी लोग जो है जो समयधानिक पद पर स्थापित होते हैं उनके बारे में उनके सपत और प्रतिग्यान के बारे में दिया हुआ है जिसमें संग के मंतरी है संग के लिए संसद के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्ती है उसके अलावा संसद के सदस्य है सर्वोचे नयाले के नयाधीज है भारत के सिएजी है यानि के नियन्त्रकेम महालेखा परी चकर राज्यमंत्री है कौनका अम narrator किस लिस्ट में है ये जरूर आपको याद रखना है इसलिए मैंने स्टार मारका लगा दिया तिक है और इसके ताज जो है आपका 75 है 84 है और बाकी सारे अनुचेद है यह आप देख लिजेगा और इसके ताज भी चितने अनुचेद है वो सब देख लिजेगा वैसे यह अनुचेद याद रखने की ज़रूरत नहीं है तिक है जब हम लोग राश्ट्र पती परदेसों के लिए राज्य सवा सीटों का क्या अवंटन होगा यह उसमें दिया हुआ है और इससे संबंदित अनुचेद है अनुचेद चार और अनुचेद अस्ति यह याद रखियेगा उसके बाद है फिफ्ट सिड्यूल में क्या दिया हुआ है अनुचुछित और जन जा जो छेत्र होते हैं अलग-अलग राज्यों में उनका प्रसासन अलग तरह से होता है उनमें डिफरेंट तरीके के प्रतिबंध होते हैं आवागमन का उतना ज्यादा उसमें फ्रिडम नहीं होता है ठीक है ताकि उनका जो कल्चर है जो संस्कृती है उसका बचाओ की आया सक नेश्ट है आपका सिक्स सेड्यूल जिसमें असम, मिघाले, त्रिपूरा और मिजोरम राज्यों के जन जाती है छेत्रों के प्रसासन के बारे में बंद किया हुआ है तो आपको ये याद रखना चाहिए असम, मिघाले, त्रिपूरा और मिजोरम सिर्फ यही चार राज्य है बाकी कोई राज्य इसमें नहीं है ठीक है next है आपका seventh schedule यह बहुत ही famous schedule है और इसमें जो है आपका संग सुची राज्य सुची और समवर्ती सुची के विशे दिये हुए है और कुछ विशे जो है इसमें अफसिष्ट विशे है जिनकी सक्ती किंदर सरकार के पास होती है सक्च संग सुची के जितने भी विशे है उन पर कानून बराने का अधिकार जो है वो संग सरकार का है मतलब union cabinet का है union government का है और जो आपका राज्य सुची के विशे है उन पर कानून पराने का अधिकार जो है वो state government को है ठीक है तो यह याद रखिएगा अब यहां से यह भी सवाल पूछाया था कि संग सूची में कितने विसे हैं तो moon group से इसमें 97 विसे थे 97 लेकिन अब जो है इसमें एक और विसे जोर दिया गया और यह 98 विसे हो गया राजे तो अच्छा यहां पर यह भी चीज जानना जरूरी है आपको कि संग सूची और संग सूची और राजे सूची ठीक है इसके बारे में जानना जरूरी है आपको संग सूची पर तो कानून बनाएगी केंदर सरकार और राजे सरकार लेकिन संवर्ती सूची का जो विसे है उ तो फिर दोनों में यदि टकराओ हो जाता है, दोनों कानून एक दूसरे के खिलाफ यदि हो जाते हैं, तो जो संध का कानून होगा, वही बैद होगा, वही मानने होगा, या याद रखिएगा, तो यहाँ पर हमारा unitary form of government फोरा सा जलकता है, ठीक है, उसके बाद जो है, वैस भासाएं हो गई हैं, तो इन 22 भासाओं का उल्लेक है, ठीक है, यह सब भासाएं हैं, वो आप देख लीजिएगा, लेकिन इसमें जो है, आपको याद क्या रखना है, तो यहाँ पर याद रखना है, कि आपको कौंकनी, मनीपूरी और नेपाली को 1992 में एक 70-वे संसोधन अ कौन सी चार भासाएं जोड़ी गई, यह बराबर question पूछा जाता है, ठीक है, तो इसका मरका में लगा देता हूँ, यह भी याद रखना है कि उडिया का नाम बदलकर उडिया कर दिया गया 2011 में, ठीक है, और जो सम्विधान सम्मत भासाएं हैं, उनके बारे में 344 और 351 अ जमिंदारी प्रणाली के उनमूलत से संबंदित राजविधार मंडलों और अन्यमामलों से संबंदित संसत के अधिनियम और विनियम, मूलता 13 थे, लेकिन अब 282 हो गया है, इस सुची को पहले संसोतन अधिनियम 1951 के द्वारा मूल अधिकारों के उलंगमित के अधार पर जूडिसियल रिव्यू या फिर स्क्रूटमी जो है, वो इसमें संबंद नहीं है, मतलब इसमें अगर कोई कारून डाल दिया गया और वह अगर आपके मौलिक अधिकार का उलंगम भी करता है, तो भी आप न्यायाले में नहीं जा सकते हैं, ठीक है, यह तरसल जो गौर्ण जी के द्वारा पहले संसोधन के लिए, जब जमिंदारी का उनमूलन करना था, क्योंकि जमिंदारों से जब जमीन ली जा रहे थी, तो हो सकता था कि जमिंदार जो है, वो होट के पास चले जाए, और उनका जो जमिंदारी उनमूलन का कामून था, वो नहीं चल पाता, तो इस कारण से उन्होंने नाइस सेडियोल बना दिया ठीक है चलिए आगे देख लेते हैं तेंथ सुची जो है यह बहुत ज़्यादा जरूरी है तेंथ सेडियोल जिसमें दल बदल के आधार पर संसत और विधान सभा के सदस्यों की निरहरता के बारे में उपबंध किया गया ह इसको कहते हैं इंटी डिफेक्षन लोग इसको क्या बोलते हैं इंटी डिफेक्षन लोग बोलते हैं ठीक है दल बदल कानून तो इसमें यदि इसमें कुछ प्राद्धान दिये गया है जिससे अगर जो आपके संसा सदसे है या फिर विधान सभा के सदसे यदि मु करते है या फिर उसका पालन नहीं करते हैं, तब उन पर दल बदल का कानून लगाया जाता है, और इसको 52 सम्विधान संसोधाने दिनियां 1985 के द्वारा जो रगया, यह याद रखियेगा, और इसे दल फरिवर्तर, या दल बदल रोधी कानून भी कहा जाता है, नेक्स्ट है आपका 11 11th schedule, 11th schedule जो है वो पंचायत की सकतियों, प्राधिकारों, एवं जिम्मेदारियों से संब्दी था, और इसमें 29 सब्जेक्ट है, यह याद रखियेगा, आप BPSC पिछली बार भी पूछा है, 29 सब्जेक्ट से है इसमें, और कौन-कौन से सब्जेक्ट है, यह मैं अगले वी संब्दी था, उसी तरीके से 12 सुची जो है, वो आपका नगरपालिकों की सकतियों, प्राधिकारों, एवं जिम्मेदारियों संब्दी था, और इसमें 18 से है, तो पंचायत में 29 से है, और नगरपालिका में 18 से है, और इसको जो है 74 सम्विधान संसोधन के द्वारा ही जाता है, ठीक है? तो चलिए, इस वीडियो में फिलाल इतना ही रहने देते हैं, नेक्श्ट वीडियो में हम लोग चलेंगे, मूल अधिकार के बारे में देखेंगे, जो महत्पूर्ण तत्य है, जो वन-Liner तत्य है, वो देखेंगे, मूल अधिकार पर एक वीडियो में पहले मी बना चुका हूँ, उसको उससे पहले जरूर देख लिएगा, ठीक है, बाकि पेड ग्रूप से जुड़ना हो, तो ये numbers दिये गए हैं, और जो वीडियो जो पसंद आता है, तो like और comment करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ये तो हमारा हक बनता है, क्योंकि हम आपके वीडियो बनाते हैं, और चैनल पर ये नहीं है, तो subscribe करके bell icon भी तला दिएगा, चलिए इस वीडियो के लिए मैं चंदरवर्धन लेता हूँ, आपसे इजाज़त, जैहिंद वंदे मातरव